हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम class 12 maths का chapter number 1 relation and functions, इसकी exercise 1.2 स्टार्ट करेंगे। तो आज हम क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे। तो ये है अपने पास में exercise 1.2 Question 1। पहले मैं बता दूं, ये एक्सरसाइज 1.2 के अंदर सभी क्वेश्चंस के अंदर दो टाइप के फंक्शंस डिस्कस किए गए हैं। पहली कैटेगरी ये है 1 1 मैनी 1 की, और दूसरी कैटेगरी ऑन टू इन टू की है। जो 1 1 और ऑन टू एक साथ होते हैं उनको हम बाइजेक्टिव फंक्शंस बोलते हैं। तो अभी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। जैसे जैसे वैसे पिछले वीडियो में मैंने सब कुछ डिटेल में डिस्कस किया था, अगर आप वो वीडियो देख लोगे ना तो आपको बहुत बहुत फ़ायदा होगा थ्योरी या फिर किसी भी क्वेश्चन को ईजिली अटैम्प्ट करने में। ठीक है, आपको बार बार एक एक क्वेश्चन देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। अभी हम उसका रिवीजन नहीं करेंगे, जैसे जैसे क्वेश्चन चलते चले जाएंगे ना वैसे वैसे मैं आपको सजेशन और साथ ही साथ थ्योरी बताता रहूँगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 इसमें बोला है show that the function f, ये क्या है, R star to R star, ये स्टार या एस्टेरिक ऐसा कुछ बोलते हैं इस स्टार को, होता है ना मोबाइल में टाइप करते हैं तो स्टार के अलावा वो एक कुछ ऐसा इस टाइप का आता है, अलग अलग ऐसे साइड में निकले हुए होते हैं, एस्टेरिक एस्टेरिक ऐसा कुछ बोलते हैं, पता नहीं, हम इसको स्टार बोल देते हैं। चलो, f R star to R star defined by f of x equal to 1 by x, ये है अपना main function, is 1 1 and onto। ये हमें बताना है कि ये एफ ऑफ एक्स बराबर 1 बाई एक्स है ना, ये 1 1 ऑन टू है इसके अंदर। Where R star is the set of all non zero real numbers, real number है लेकिन जीरो नहीं है, non zero. Is the result true if the domain R star is replaced by capital N with codomain being same as R star। तो मतलब दूसरा फिर एक और क्वेश्चन लगा दिया कि अगर हम यहाँ पे डोमेन, ये ना ये डोमेन की जगह है और ये कोडोमेन की जगह है, तो यहाँ पे हम एन कर दे कैपिटल एन, तब क्या होगा, तब हमें बताना है। तो अभी हम पहला ये प्रूव कर देते हैं कि अभी फ़िलहाल ये 1 1 ऑन टू है, इस पर ध्यान लगाते हैं पहले। तो देखो दोस्तों, ये है अपना क्वेश्चन। यहाँ पे जो ये आर स्टार है इसको थोड़ा सा मैं अच्छे से बता देता हूँ। ये क्या है, नॉन जीरो रियल नंबर्स का सेट है, मतलब इसमें सारे रियल नंबर आएंगे लेकिन जीरो नहीं आएगा, तो आर माइनस जीरो ऐसे हम बोल देते हैं। और अगर मैं इसको आसान भाषा में बोलूँ तो इसका मतलब ये है कि नंबर लाइन से पहले बता देता हूँ। जैसे ये नंबर लाइन है तो आर मतलब रियल नंबर, मतलब माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट तक सारे जितने भी नंबर है ना वो सब रियल नंबर है, उसमें से जीरो नहीं आएगा। तो यहाँ पे कौन है, जीरो है ना, इस जीरो को हम हटा देंगे, ऐसे ऐसे मैं खाली लगा दूंगा। तो आर स्टार का मतलब ये है माइनस इन्फानाइट से जीरो तक, जीरो को फिर छोड़ देंगे और फिर जीरो से लेके इन्फानाइट तक। तो इसको इंटरवल में ऐसे लिखते हैं हम, माइनस इन्फानाइट से जीरो तक, माइनस इन्फानाइट टू जीरो। यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट लगाऊंगा, स्मॉल ब्रैकेट मतलब इसको इंक्लूड नहीं कर रहे, यहाँ पे जीरो पर भी इसको स्मॉल ब्रैकेट, तो जीरो को हम नहीं ले रहे। फिर यूनियन, फिर जीरो से आगे का, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो टू इन्फानाइट हो जाएगा ऐसा।
Are star का मतलब ये है कि जीरो नहीं ले रहे, बाकी दुनिया में जितने भी रियल नंबर हैं सब ले लेंगे। अब हम आते हैं कि इस फंक्शन को हमें 1 1 ऑन टू प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम प्रूव करेंगे इसको 1 1। ठीक है, 1 1 हम कैसे प्रूव करते हैं? मैंने एक टिप दी थी पिछले वाले वीडियो में, एक सजेशन दिया था कि आप क्वेश्चन को देख के अप्रोच बदल सकते हो। यहाँ पे आर आर है ना, रियल नंबर्स के बारे में बात की गई है। अगर यहाँ पे कैपिटल एन वगैरह कुछ होता तब हम अलग तरीके से अप्रोच करते। कैपिटल आर जब भी आता है, सभी बता दूंगा मैं, क्वेश्चन आने दो एक बार। कैपिटल आर वाला आ गया क्वेश्चन, तो इसमें देखो क्या करते हैं। 1 1 प्रूव करने के लिए हम इसमें अप्रोच लगाते हैं, एफ ऑफ x1 बराबर एफ ऑफ x2 मान लेते हैं। ठीक है, ऐसा हम अज्यूम कर लेते हैं कि एफ ऑफ x1 बराबर एफ ऑफ x2 है। इससे फिर हमें ये प्रूव करना होता है, ठीक है, क्या प्रूव करना होता है कि x1 बराबर x2 आ जाए, वो भी ओनली। क्या लिखा मैंने यहाँ पे? ओनली, ओनली ये आना चाहिए। इसके अलावा ये देखो, जब आप ये मानोगे तो ये तो आएगा ही आएगा, अगर इसके अलावा कुछ और भी आ जाए तब फिर हम 1 1 नहीं बोलेंगे, फिर मैनी 1 बोलेंगे। ओनली यही आना चाहिए, तब 1 1 हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। मैंने क्या लिया, एफ ऑफ x1 बराबर f of x2। F of x का मतलब 1 बाई एक्स, तो f of x1 1 by x1, f of x2 1 by x2। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या फिर ये जो रेसिप्रोकल है ना इनको वापस सीधा कर लो, तो क्या मिलेगा हमें, ये हो जाएगा x1, ये क्या हो जाएगा x2 हो जाएगा। देखो x1 बराबर x2 ही आया ओनली, इसके अलावा कुछ भी नहीं आया। x1 बराबर माइनस का x2 ऐसा भी नहीं आया, x1 बराबर x2 plus something ऐसा भी नहीं आया। ओनली क्या मिला है हमें, x1 बराबर x2, only यही मिला है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, अपना ये जो फंक्शन है f, ये क्या हो जाएगा, 1 1 हो जाएगा। इतनी चीज़ प्रूव। अब हम आते हैं ऑन टू पर। ऑन टू कैसे प्रूव करते हैं, तो इसमें भी मैंने एक सलाह दी थी, जब भी आर से आर, ये रियल मतलब आर का नाम ले लेना क्वेश्चन में, तब आपको कैसे लगाना है। ऑन टू क्या होते हैं, ऑन टू वो फंक्शंस होते हैं जिनकी रेंज होती है को डोमेन के बराबर। किसके बराबर? को डोमेन के बराबर। ये को डोमेन क्या चीज़ है, आपको यहाँ पे देखो दिख रहा है एफ, फिर यहाँ पे सेमीकोलम लगा के क्या बोला है आर स्टार, फिर ऐसे एरो लगा के बोला आर स्टार। इनका मीनिंग क्या होता है, ये ऐसा क्यों लिखते हैं? देखो दोस्तों, ये जो लिखा है, ये जो आर स्टार, यहाँ पे जो पहली जगह जो भी आता है वो कहलाता है डोमेन। क्या कहलाता है? डोमेन। और जो दूसरी जगह आता है वो कहलाता है कोडोमेन। ठीक है, ऐसा समझ लो, हम इनपुट जब भी लेते हैं ना, इनपुट जैसे कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स है, तो आपको एक्स की वैल्यू तो डालनी पड़ेगी। तो इनपुट हम कहाँ से उठाएंगे?
डोमेन से उठाएंगे। तो इसके डोमेन के पास में लिख देता हूँ मैं इनपुट, या फिर समझ लो ऐसे इनपुट है, फिर एरो लग रहा है, एरो लगने से फिर मतलब इधर की तरफ आउटपुट मिलेगा। अब एफ ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यू तो डोमेन से आएगी, एक्स की वैल्यू इसमें डालेंगे, इसको सोल्व करेंगे, जो सोल्व करेंगे जो आंसर आएगा वो कहाँ जाएगा, किसके अंदर जाएगा, वो जाएगा कोडोमेन के अंदर। तो कोडोमेन जनरली आउटपुट के बारे में बताती है। तो कोडोमेन कहाँ मिला हमें, यहाँ पर, ये दूसरी जगह पे कोडोमेन मिलता है। अभी फ़िलहाल कोडोमेन क्या है, आर स्टार, मतलब आर स्टार को पता ही है, आर स्टार मतलब आर में से जीरो हटाने वाली बात है। तो ये मिल जाता है। कोडोमेन आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा, रेंज हमें खुद से मेहनत करके निकालनी पड़ती है। रेंज अगर कोडोमेन के बराबर आ जाए तो फंक्शन क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा। अब हमें ये चीज़ प्रूव करनी है, ठीक है। अच्छा, रेंज का क्या मतलब है, कोडोमेन समझ गए आप। रेंज का मतलब क्या होता है, रियल में जो आउटपुट मिलता है, यहाँ पे मैं बोल देता हूँ रियल आउटपुट, मतलब रियल में रियली सही रहेगा यहाँ पे, रियली हमें आउटपुट क्या चीज़ मिलता है, ठीक है, वो रेंज होता है। देखो इसको समझाता हूँ मैं आपको। जनरली एक्स इनपुट का काम करता है और जो वाई है या फिर समझ लो एफ ऑफ एक्स है, ये अपने लिए आउटपुट का काम करेंगे। हम बचपन से ये तो करते आए हैं, आपने वो देखा 10th class के अंदर इक्वेशन होती है, मतलब x plus Y बराबर 10, उसका ग्राफ बनाओ, है ना, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बनाओ। तो हम क्या करते थे, x की वैल्यू डालते थे, y की वैल्यू निकालते थे। तो x input हो गया, y output हो गया। यहाँ पे f of x को हम y के बराबर ही मानते हैं। <clears throat> तो ये जो आउटपुट है ना, ये इनकी वैल्यूज़, रेंज मतलब रियली जो आउटपुट होती है वो, तो यही अपने लिए क्या है, रेंज है। हमें एक बार ये पता चल जाएगी यार ये एफ ऑफ एक्स कहाँ से कहाँ जा रहा है, तो वो रेंज कहलाएगी। कोडोमेन तो हमें पता है यहाँ पे आर स्टार। देखो कैसे निकालते हैं इसको मैं बताता हूँ। हाँ भाई, रेंज पर आते हैं। तो रेंज कैसे निकालेंगे हम, यहाँ पे कुछ मेथड्स काम में लेंगे। वैसे मैंने 11th class में रेंज के लिए कंप्लीट एक वीडियो बनाया था, उसमें 5-6 प्रकार से हम रेंज निकालना सीखते हैं। यहाँ पर एक टाइप लगेगा। देखो फंक्शन क्या है, एफ ऑफ एक्स बराबर 1/x है। हम x से चालू करेंगे, फिर 1/x बना लेंगे, 1/x बनते ही वो एफ ऑफ एक्स आ जाएगा, तो फिर हम एफ ऑफ एक्स पे कमेंट कर सकते हैं। x से चालू कैसे करें, मतलब x से चालू कैसे करें। देखो फंक्शन की जो डोमेन है वो क्या है, डोमेन क्या है, आर स्टार। आर स्टार मतलब r minus 0, r minus 0 मतलब माइनस इन्फानाइट से 0 तक, फिर 0 को छोड़ दिया, यूनियन, फिर 0 से आगे चालू कर लिया, 0 से इन्फानाइट। तो हम बोल सकते हैं कि जो डोमेन है वो है माइनस इन्फानाइट से 0।
यूनियन 0 से इन्फानाइट, ठीक है। x belongs to इसमें करेगा, डोमेन मतलब इनपुट वाली बात है, ठीक है। हम चाहते हैं कि हम रेंज पे कमेंट करें, रेंज मतलब आउटपुट, आउटपुट मतलब एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, एफ ऑफ एक्स मतलब 1 बाई एक्स पे कमेंट करें। ये एक्स के बारे में तो हमें पता चल गया, तो 1, अब हमें क्या करना पड़ेगा, देखो x belongs to minus infinite से 0 और 0 से इन्फानाइट है, तो इसका अगर मैं उल्टा कर दूं, 1 बाई एक्स बना दूं, 1 बाई एक्स बिलोंग्स टू, तो क्या होगा, तो ये जो वैल्यूज़ है एक्स की वैल्यू, जैसे समझो कि एक्स की वैल्यू है 2, तो 1 बाई एक्स क्या हो जाएगा, 1/2 हो जाएगा। अब एक्स की वैल्यू बिलोंग कर रही है माइनस इन्फानाइट से 0 और 0 से इन्फानाइट, तो 1 बाई एक्स में क्या हो जाएगा, इन सभी वैल्यूज़ का उल्टा हो जाएगा। अब एक चीज़ देखो, हम बोलते हैं 0 का उल्टा कितना होता है, इन्फानाइट होता है, और एक और चीज़ पता है, इन्फानाइट का उल्टा क्या होता है, 0 होता है, है कि नहीं, 0 का उल्टा इन्फानाइट, इन्फानाइट का उल्टा 0, ठीक है। तो ये जो माइनस इन्फानाइट है इसका उल्टा क्या हो जाएगा, -0, मतलब 0 से थोड़ा नेगेटिव साइड की तरफ। तो ऐसा समझो इसको, और मैं क्लियरली आपको बता सकता हूँ, आप खुद भी आपने कभी ऑब्जर्व किया होगा, ये 0 है, ये 0 से मतलब ये नेगेटिव साइड की तरफ, ये काफ़ी हद तक -0.001 के आसपास होगा, और 0 से जो दाईं तरफ होता है वो प्लस का 0.001, मतलब प्लस साइड में इधर होगा, और ये प्लस का इन्फानाइट इधर मिलेगा और इधर माइनस का इन्फानाइट मिलेगा। तो हम माइनस इन्फानाइट का उल्टा करेंगे तो ये 0 के करीब पहुंच जाएगा, और 0 के करीब लेकिन नेगेटिव साइड में ऐसे नंबर्स का उल्टा करेंगे तो ये माइनस इन्फानाइट के करीब पहुंच जाएंगे। ऐसे इधर की तरफ साइकिल चलेगा, हम 0 से जस्ट ज़्यादा, 0 का उल्टा तो कर ही नहीं पाएंगे, इन्फानाइट चला जाएगा, तो 0 से जस्ट ज़्यादा जो नंबर है उनका उल्टा करेंगे, जैसे 0.001 इसका उल्टा करूंगा तो 1000 हो जाएगा ना, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो ये नंबर तो बड़े हो जाएंगे प्लस साइड की तरफ, और प्लस साइड की तरफ जो बड़े नंबर है उनका उल्टा करूंगा तो 0 के करीब आ जाएंगे, लेकिन प्लस साइड की तरफ ही रहेंगे। तो माइनस इन्फानाइट का उल्टा 0 की तरफ और 0 का उल्टा माइनस इन्फानाइट की तरफ, क्योंकि नेगेटिव साइड है तो अपने नेगेटिव साइन नेगेटिव ही रहेगा, भले ही उल्टा कर लो। यूनियन 0 का उल्टा इन्फानाइट, ये प्लस साइड में है तो प्लस इन्फानाइट का उल्टा प्लस साइड का 0 हो जाएगा, ऐसे, ठीक है। ये आ गया 1 बाई एक्स, 1 बाई एक्स बोले तो क्या, एफ ऑफ एक्स, तो f of x belongs to minus infinite से 0 union 0 to infinite. Step by step सीखोगे तो समझ में आ जाएगा, अगर आप बीच में से देखोगे तब समझ में नहीं आएगा। एफ ऑफ एक्स मतलब क्या, आउटपुट, आउटपुट मतलब क्या, रेंज, तो रेंज क्या हो गया, माइनस इन्फानाइट से 0 यूनियन 0 से इन्फानाइट। मतलब क्या हुआ कि माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट तक तो गए, लेकिन हमने 0 को इंक्लूड नहीं किया, तो 0 को हमने ऐसे हटा दिया। ये माइनस इन्फानाइट से इन्फानाइट क्या होता है, यही तो अपना रियल नंबर होते हैं सारे, इसमें आ जाते हैं, माइनस ये 0 हमने इसमें से हटा दिया। आर में से अगर हम 0 उठा देंगे तो ये क्या बन जाएगा, आर स्टार बन जाएगा, बनेगा नहीं बनेगा, ये क्या बन गया, आर में से 0 हटा दिया, ये तो बोला था मतलब नॉन जीरो रियल नंबर्स।
तो ये आर स्टार बन गया। और ये आर स्टार क्या है, आर स्टार ये अपना क्या है, कोडोमेन है, ठीक है। आर स्टार अपना क्या है, कोडोमेन है। ये क्या हो गया, कोडोमेन। देखो हमें प्रूव क्या करना था, रेंज बराबर कोडोमेन ऑन टू होने के लिए हमने प्रूव कर दिया। रेंज ये आया, ये मतलब क्या आर स्टार ही आ गया, आर स्टार क्या कोडोमेन है, तो रेंज बराबर क्या हो गया, कोडोमेन। तो इसलिए क्या हो गया, ये ऑन टू भी प्रूव हो गया, ठीक है। 1 1 भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, 1 1 ऑन टू हो गया, तो ये बाइजेक्टिव भी हो जाएगा। तो अपना पहला पार्ट प्रूव हो गया इसके अंदर। अब क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन में थोड़ा ध्यान से देखो, क्वेश्चन में बोला है कि if the domain R star, मतलब ये जो पहला वाला आर स्टार है, is replaced by capital N, अगर इसको हम कैपिटल एन से रिप्लेस कर दें और कोडोमेन को मतलब दूसरे वाले नंबर को सेम रखेंगे, तब क्या ये सेम रहेगा, मतलब 1 1 ऑन टू रहेगा। अभी 1 1 ऑन टू है ना, तो अब हम एक बार चेंज करके बात कर लेते हैं। देखो दोस्तों नेक्स्ट केस में देखो ओरिजिनल फंक्शन तो वो है f R star to R star defined by f of x बराबर 1 बाई एक्स, ये 1 1 था एंड ऑन टू भी था। अब हमें इस पर कमेंट करना है कि ये 1 1 ऑन टू है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ गया, देखो ये डोमेन आर स्टार था तो अब बदल गया, डोमेन क्या आ गया, एन आ गया। एन मतलब नेचुरल नंबर, एन मतलब क्या है 1 2 3 ऐसे सारे नंबर आएंगे, ठीक है। तो अब जैसे मैंने बोला था, एक टिप दी थी, एक सलाह दी थी आपको कि कैपिटल एन वगैरह ऐसे नंबर आ जाए जिनके अंदर क्या है ये लगातार नहीं है, एक एक के बाद दो आएगा, एक और दो के बीच की जो नंबर है ना 0.1, 1.1, 1.2, 1.3, वो नंबर नहीं आएंगे, ठीक है। इनको बोलते हैं डिस्क्रीट, मतलब ऐसे टूट टूट के हमें मिलता है, बीच वाले नंबर लगातार नहीं मिलते इसके अंदर। तो ऐसे क्वेश्चन में हमें क्या लगाना चाहिए, एरो डायग्राम बनाओ, सबसे बढ़िया एरो डायग्राम बना लो और क्वेश्चन ख़त्म कर दो। देखो कैसे, कैपिटल एन है तो इधर मैं कैपिटल एन बना लूँगा, ठीक है, कैपिटल एन, इसके अंदर एक आएगा, फिर दो आएगा, फिर तीन आएगा, ऐसे हम लिख सकते हैं। इधर क्या है, ये है आर स्टार, तो आर स्टार का तो हम डायग्राम बना ही नहीं सकते पहली बात, क्योंकि इसमें तो मतलब बहुत सारे नंबर होंगे, इन्फानाइट नंबर्स, एक और दो के बीच में भी इन्फानाइट नंबर मिल जाएंगे इसके अंदर, तो आर स्टार में सब आ जाएगा, ये अपना आर स्टार, ठीक है। तो अभी इसके अंदर मैं कुछ नहीं लिख रहा, इसके अंदर जीरो जीरो तो नहीं आएगा, जीरो को छोड़ के फिर 0.001, 0.002 ऐसा करते करते 0.9 के बाद में एक आएगा, फिर 1.1, सब लोग आ जाएंगे इसके अंदर। तो अभी मैं लिख नहीं रहा, जो काम की चीज़ वो बाद में लिख लूँगा। खैर हाँ, यहाँ पर हमें कनेक्ट करना है, और कनेक्ट कैसे करना है, हमें इस फंक्शन के थ्रू करना है। कैसे, एफ ऑफ एक्स बराबर 1 बाई एक्स के थ्रू।
मैं अगर ये 1 उठा के इसमें डालूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, f of 1 मिलेगा। ये जो x है ना, x, ये जो x की वैल्यूज़ है ना, ये x की वैल्यूज़ ही है। यहाँ से x की वैल्यूज़ उठाएंगे मैं यहाँ से, इसमें रखेंगे f of 1 बराबर 1/1 आ गया, आंसर 1 आ गया। अगर मैं 2 उठा के डालूंगा तो f of 2 बराबर 1/2 मिलेगा, ये 0.5 आ जाएगा। f of 3 उठा के डालूंगा तो 1/3 0.33 मिल जाएगा, 3 बार आ जाएगा। ऐसे f of 4 1/4 0.25 मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो 1 है ना, 1, ये 1 किससे कनेक्ट हो गया, 1 से। तो 1 कनेक्ट किससे हो जाएगा, 1 से कनेक्ट हो जाएगा, 1 से, ये इससे कनेक्ट हो गया। 2 किससे कनेक्ट हो गया, 0.5 से, तो 2 किससे कनेक्ट हो जाएगा, 0.5 से, समझ गए। ऐसे 3 किससे कनेक्ट हो जाएगा, 0.3333 उससे, तो 3 कनेक्ट हो जाएगा 0.3 बार से। अब यहाँ पे बहुत सारे नंबर है जो कि कवर ही नहीं हुए। अब जैसे 4 आएगा ना, 4 तो 4 और छोटा हो जाएगा, ठीक है, फिर 0 नहीं आएगा। अब माइनस जैसे नंबर है -2 -3 वो बच गए, इधर की तरफ 2, फिर 2.2, मतलब बहुत सारे बच गए, 3.1, बहुत सारे नंबर 3 4 5, बहुत सारे नंबर बच रहे हैं, ठीक है। आर स्टार है तो 0 को छोड़ के दुनिया भर के सारे नंबर इसमें आ जाएंगे। सबको लिखना पॉसिबल नहीं है, कोई पैटर्न तो होता नहीं, इसलिए हम लिख नहीं पा रहे, मैं कुछ कुछ रैंडमली आपको बता रहा हूँ। खैर अब हम यहाँ पे 1 1 पर कमेंट कर सकते हैं और ऑन टू पे कमेंट कर सकते हैं। 1 1 का मतलब क्या है, 1, ये जो 1 है पहला वाला, ये इधर से जो एलिमेंट कनेक्टेड है उसको बताता है, ये जो 1 है वो इधर से जो एलिमेंट कनेक्टेड उसको बताता है, इसलिए बोलते हैं 1 1। इधर का 1 इधर के 1 से कनेक्टेड होना चाहिए, एक जना एक जने से कनेक्ट होना चाहिए। तो 1 1 तो है, कैसे, ये जो 1 है इधर के 1 से ही कनेक्टेड है, ये जो 2 है इधर के 0.5 से कनेक्टेड है, इधर का जो 0.5 है इधर के दो दो नंबर से कनेक्टेड नहीं है, एक से ही कनेक्टेड है, तो 1 1 हो गया। ऑन टू, ऑन टू में क्या होता है, इधर के सारे एलिमेंट are star के सारे एलिमेंट क्या होने चाहिए, कनेक्टेड होने चाहिए, should be connected, ठीक है। तो थोड़ा मैं ऐसे मिक्स लैंग्वेज में लिख रहा हूँ, आर स्टार के सारे एलिमेंट्स कनेक्टेड होने चाहिए। आप बताओ 2 आंसर आ सकता है क्या? नहीं आ सकता ना। आप 1, इधर नंबर क्या है 1, 1 का उल्टा 1, 2 का उल्टा फिर कम कम हो गया, 3 का उल्टा और छोटा हो गया, 4 का उल्टा और छोटा हो जाएगा, ऐसे 100 का उल्टा और छोटा हो जाएगा, फिर इन्फानाइट का उल्टा और छोटा हो जाएगा, 0 के पास हो जाएगा। तो छोटे छोटे नंबर हमें मिलते चले जाएंगे, 2 कभी नहीं मिलेगा, 0.2 कभी नहीं मिलेगा, ठीक है, ये कभी नहीं मिलेंगे। तो क्या हो जाएगा, ये ऑन टू नहीं होगा, क्या बन जाएगा, ऑन टू नहीं होगा, क्या बनेगा, ये इन टू बन जाएगा। तो इस टाइप का फंक्शन अगर हमने यहाँ पे थोड़ा बहुत मतलब वो चेंज कर दिया, पहले तो ये 1 1 ऑन टू था लेकिन चेंज कर दिया तो उसकी वजह से 1 1 इन टू हो गया। पहले था 1 1 ऑन टू, अब हो गया 1 1 इन टू। क्योंकि यहाँ पे एक बात और बोल सकते हो कि range, now range is not equal to codomain, ये भी आप बोल सकते हो।
कोडोमेन में तो सब लोग ही आ गए, लेकिन रेंज एक्चुअली जो कनेक्टेड है वो लोग, तो 2 नहीं आया, 2.2, 2.3, 3 ऐसा कोई से नंबर कनेक्टेड नहीं है, तो रेंज तो कम हो गई, कोडोमेन उतनी की उतनी है कि क्या आर स्टार, ठीक है। तो ये बराबर नहीं है तो क्या बन जाएगा, इनटू बन जाएगा। दोस्तों अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2। इसके अंदर टोटल 5 पार्ट्स है। इनमें क्या बोला है, check the injectivity and surjectivity of the following functions. Injectivity का मतलब हमें 1 1 या मैनी 1 क्या है इन पे कमेंट करना है। सर्जेक्टिविटी मतलब हमें ऑन टू या इन टू, इनमें से क्या है इस पे कमेंट करना है। तो पहला फंक्शन है f from N to N। देखो नेचुरल नंबर है तो हमें इस बार एरो डायग्राम से ही करेंगे। Given by f of x equal to x square. तो सबसे पहले मैं ये एन बना लेता हूँ, तो यहाँ पे 1 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, 3 आ जाएगा, ऐसे ये कैपिटल एन हो गया अपना। फिर ये जो दूसरा वाला एन है इसको भी बना लेता हूँ मैं, 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे चलता रहेगा, ये कैपिटल एन आ जाएगा, ठीक है। इधर से इधर हमें डिफाइन करना है क्या, एफ फंक्शन। ये कैसे डिफाइन करेंगे, इस तरीके से, एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर के तरीके से। ये जो एक्स है वो यहाँ से आएगा और जो आंसर एफ ऑफ एक्स वो इधर जाएगा, इसलिए बोलते हैं ये इनपुट है और ये आउटपुट का सेट है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हमें इंजेक्टिविटी पे कमेंट करते हैं कि 1 1 है या मैनी 1 है। तो देखो भाई, f of x equal to x square है, ये 1 उठाओ और इसके अंदर रखो, तो एफ ऑफ 1 बराबर 1 का स्क्वायर है ना, एफ ऑफ 1 बराबर 1 का स्क्वायर बराबर 1 आ जाएगा। तो 1 किससे कनेक्ट हो गया, 1 से कनेक्ट हो गया, तो 1 कनेक्ट हो गया 1 से। अब हम 2 डालेंगे, ये वाला 2 डालेंगे, एक्स की जगह ये 2 डालेंगे, तो एफ ऑफ 2 बराबर एफ ऑफ 2 बराबर 2 का स्क्वायर बोले तो 4 आ जाएगा। तो एफ ये जो 2 है ना वो किससे कनेक्ट हो जाएगा, 4 से। ऐसे 3 किससे कनेक्ट हो जाएगा, 9 से, क्योंकि 3 का स्क्वायर क्या होता है, 9 होता है, समझ गए। तो इतना काफ़ी है अपने लिए। अब बताओ कि ये 1 1 होगा या नहीं होगा। 1 1 बिल्कुल होगा, इधर भी 1 है इधर भी 1 है, ऐसा तो हो नहीं रहा कि देखो 1 से भी आंसर 4 जा रहा है, 2 से भी 4 जा रहा है, तो मैनी एलिमेंट 1 एलिमेंट से कनेक्टेड है, ऐसा तो है नहीं। इधर का 1 इधर का 1, 1 1 फंक्शन है, ठीक है। आप लैंग्वेज में बोल सकते हो, देखो ये चैप्टर भले ही मैथ में है लेकिन ये थोड़ा थ्योरेटिकल चैप्टर है, तो आपको थोड़ी मतलब डिफाइन करना पड़ता है आंसर्स को कि each element of N has one pre image in set N, ऐसे ऐसे कुछ बोल सकते हैं हम। खैर अब हम ऑन टू पे कमेंट करते हैं। ऑन टू पे कैसे कमेंट करें, ऑन टू के लिए क्या होना चाहिए, रेंज इक्वल टू कोडोमेन।
अच्छा, कोडोमेन क्या है? Capital N. ये कैसे पता चला ये कैपिटल एन है? तो देखो भाई, यहाँ पर ये जो एन लिखा हुआ ना, ये क्या है? कोडोमेन है। कोडोमेन क्वेश्चन में ही मिलती है, तो उसमें हमें कुछ निकालना नहीं पड़ता। कोडोमेन क्या है? Capital N. Range हमें खुद से निकालनी पड़ेगी। इधर जो जो एलिमेंट कनेक्टेड है वो रेंज के अंदर आएंगे। बताओ रेंज के अंदर एक्चुअली, मतलब जो एक्चुअली कनेक्टेड है ना वो आते हैं, एक्चुअल में जो आउटपुट होता है वो। तो ये 1 कनेक्टेड है, फिर 4 कनेक्टेड है, फिर 9 कनेक्टेड है। इसका मतलब इनके आंसर देखो कैसे आ रहे हैं, 1 4 9 स्क्वायर मिल रहे हैं ना, आएंगे स्क्वायर। अपना function he f of x equal to x square है, तो स्क्वायर वाले मिलेंगे 1 4 9 16 एस, ये सब मिलेंगे। तो कोडोमेन तो है ने एन, नेचुरल नंबर का सेट 1 2 3, लेकिन रेंज क्या आया 1 4 9 16। क्या ये जो सेट है वो इसके इक्वल है क्या? नहीं है। यहाँ पे 2 और 3 नहीं है, जबकि यहाँ पे 2 और 3 फिर 4 5 6 सब है, इसमें सब लोग नहीं है। तो range is not equal to codomain. तो ऑन टू नहीं हो पाएगा, ऑन टू नहीं होगा तो क्या होगा? 1 1 होगा, एंड ऑन टू नहीं होगा तो क्या होगा फिर? इन टू ही होगा। तो ये हमने इन पे कमेंट किया। अब हम आते हैं सेकंड पार्ट पर। देखो दोस्तों, सेकंड पार्ट ये है, f from Z to Z given by f of x equal to x square. ये कैपिटल जेड है, इसका मतलब क्या होता है? इंटीजर्स, मतलब सेट ऑफ इंटीजर्स। मैं यहाँ पे ओनली इंटीजर्स लिख देता हूँ। इंटीजर पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो या जीरो हो, कोई से भी हो आ जाएगा। तो ये जेड अपने पास में, ये भी क्या है? जेड है। मैंने इधर क्या लिखा है? 0 1 2 3 और फिर -1 -2 -3 वो भी आ जाएंगे, इधर भी वही सब लोग आ जाएंगे। फंक्शन इधर से इधर ये सारे एलिमेंट कैसे कनेक्टेड है? इसके थ्रू कनेक्टेड है, मतलब f of x equal to x square के थ्रू। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं 0 इसमें डालता हूँ, तो क्या मिलेगा? एफ ऑफ 0 बराबर 0 का स्क्वायर, बोले तो 0 आंसर मिल जाएगा। तो ये जो 0 है वो 0 से कनेक्ट हो जाएगा। और चलो पहले नेगेटिव वाले ले लेते हैं। तो एफ ऑफ -1 है ना, एफ ऑफ -1 बराबर क्या हो जाएगा? -1 का स्क्वायर, वो मिलेगा हमें प्लस का 1। तो ये जो -1 है वो किससे कनेक्ट हो गया? प्लस के 1 से कनेक्ट हो गया। अब एफ ऑफ -2 ले लेता हूँ, थोड़ा सा एक और ले लेते हैं माइनस की तरफ। तो एफ ऑफ -2 कितना आएगा? -2 का स्क्वायर मतलब 4। तो जो -2 है वो 4 से कनेक्ट हो जाएगा, ये ऐसे 4 से कनेक्ट हो गया। तो अब आगे नहीं जाएंगे, थोड़ा इधर की देख लेते हैं नंबर। एफ ऑफ 1 देख लेता हूँ, तो एफ ऑफ 1 बराबर 1 का स्क्वायर बोले तो 1, तो ये 1 से कनेक्ट हो गया। एफ ऑफ 2 बराबर 2 का स्क्वायर, तो ये 4 बन जाएगा, तो एफ ऑफ 2 हो गया 4 से कनेक्ट। ऐसे होंगे, ऐसे आगे से आगे फिर 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा तो वो इधर कनेक्ट हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे बनते रहेंगे। ये इतने सफिशिएंट है कमेंट करने के लिए। सबसे पहले हम इसकी इंजेक्टिविटी देखते हैं, है ना। इंजेक्टिविटी, इंजेक्टिविटी मतलब कुछ नहीं, वो 1 1 मैनी 1, वो सब 1 1 होगा या मैनी 1 होगा। देखो ये इस बार मैनी 1 होगा। आप एक चीज़ देखो, जैसे ये 4 है, 4 दिख रहा है आपको, तो 4 इधर की तरफ ये अकेला है प्लस का 4, ठीक है। तो ये इधर कितने लोगों से कनेक्टेड, दो लोगों से कनेक्टेड है। -2 भी 4 से कनेक्टेड है और 2 ये भी 4 से कनेक्टेड है। तो एक तो नहीं है ना, 1 1 तो नहीं है ना, इधर का 1 एक इधर के 1 से कनेक्टेड हो, ऐसे तो नहीं है। इधर के दो लोग इधर के एक से कनेक्टेड है, मतलब मैनी 1 से कनेक्टेड है, इधर के मैनी एलिमेंट्स इधर का 1 एलिमेंट, ऐसे कनेक्शन है, ठीक है। ऐसे आप 1 के साथ देख सकते हो, 1 के केस में -1 भी 1 से कनेक्टेड है और ये जो 1 है ये भी 1 से कनेक्टेड है। तो इस बार कैसा हो जाएगा, ये मैनी वन फंक्शन हो जाएगा, मैनी वन, 1 1 नहीं होगा, मैनी वन होगा। अच्छा, इसकी सर्जेक्टिविटी पे कमेंट करते हैं, तो कि सर्जेक्टिव में क्या है ये, सर्जेक्टिविटी, सर्जेक्टिव तो ऑन टू ही होगा, तो सर्जेक्टिविटी मतलब ऑन टू इन टू इसमें बताना, तो उसके लिए सबसे सिंपल सी चीज़ रेंज निकाल लो। कोडोमेन क्वेश्चन में दे रखी होगी, कोडोमेन क्या है देखो जेड, ये कोडोमेन है, तो ये है जेड। जेड का मतलब समझ रहे हो ना, सारे ये -0 1 2 3 -1 -2 सब आ जाएंगे। रेंज मतलब एक्चुअल में क्या आंसर मिल रहा है, तो आप 0 डालोगे तो 0 आंसर मिलेगा। देखो इधर 0 डालोगे तो 0 आंसर मिलेगा, प्लस का 1 डालोगे या माइनस का 1, प्लस का 1 और माइनस का 1 दोनों से आंसर हमें 1 1 ही मिल रहा है, तो 1 आंसर मिल रहा है। -2 डालो या प्लस का 2 डालो, हमें आंसर 4 ही मिलेगा, तो 4 मिला। फिर अगला स्क्वायर 9 मिलेगा, फिर 16 मिलेगा, ऐसे। अब यार ये चीज़ तो जेड के बराबर नहीं है ना, जेड में तो नेगेटिव नंबर भी आते हैं, लेकिन रेंज ये तो क्या एक्स स्क्वायर की वजह से आया है, तो इसमें तो पॉजिटिव नंबर मिलेंगे सारे, तो ऐसा तो ये दोनों बराबर होंगे नहीं, होंगे नहीं तो ऑन टू नहीं होगा, फिर क्या होगा ये इन टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये इन टू हो जाएगा, ऐसे। तो इस बार ये सेकंड पार्ट क्या आया, मैनी वन इन टू। अगला पार्ट देखते हैं अब। देखो दोस्तों नेक्स्ट पार्ट ये है एफ आर टू are, ये रियल नंबर है, रियल नंबर मतलब सब आ गए, माइनस इन्फिनाइट से लेके इन्फिनाइट तक, पॉइंट वाले बिना पॉइंट वाले सब लोग इसके अंदर आ गए। Given by f of x equal to x square, वो ये फंक्शन तो सेम ही है। अब इनके अंदर हम अप्रोच चेंज कर देते हैं। देखो सबसे पहले 1 1 चेक करते हैं, मतलब वही इंजेक्टिविटी चेक करते हैं, तो 1 1 है कि नहीं, उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अब एरो डायग्राम नहीं बनाएंगे, जब भी आर आ जाए एरो डायग्राम नहीं बनाना, क्या करना, अप्रोच लगाना। क्या मान लो कि एफ ऑफ x1 बराबर क्या है एफ ऑफ x2, ये जो x1 x2 है ना, ये इस पहले वाले डोमेन में मतलब एक्स में बिलोंग करेंगे, एक्स सॉरी are में बिलोंग करेंगे, x1 comma x2 belongs to R, ये मान लो। अब सोल्व करो इसको तो क्या मिलेगा, देखो एफ ऑफ एक्स है एक्स स्क्वायर, तो f of x1 x1 square, f of x2 x2 square. इसको सोल्व करते करते अगर x1 बराबर x2 आ जाए ओनली, ओनली बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, ये अगर ऐसा हम प्रूव कर देते हैं तो ये 1 1 हो जाएगा।
x1 बराबर x2 only ये नहीं आया, इसके अलावा कुछ और भी आ गया, इसके साथ कुछ और भी आ गया, तब फिर 1 1 नहीं होगा, मैनी 1 हो जाएगा। देखो सोल्व करते हैं, x1 square बराबर x2 square, square दोनों तरफ हटाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, x1 बराबर x2। नहीं, ये गलत बात है, इतना सा नहीं लिखते। 8th class तक होते तो आप इतना लिख लेते चल जाता, मार्क्स मिल जाते, लेकिन अब आपको अगर आपने ऐसा लिख दिया ना मार्क्स नहीं मिलेंगे। स्क्वायर हटाते हैं मतलब अंडर रूट लेते हैं तो प्लस माइनस तो लगाना चाहिए ना, तो x1 बराबर प्लस माइनस x2। देखो इसके मतलब दो होते हैं, x1 बराबर x2 भी हो सकता है या फिर x1 बराबर माइनस x2 भी हो सकता है। ओनली x1 बराबर x2 आया क्या, ये आया क्या ओनली? नहीं, इसके साथ में ये भी तो आया है, तो इसका मतलब ये 1 1 नहीं होगा, क्या हो जाएगा ये मैनी 1। कैसे, ये x1 बराबर x2 है, ये माइनस इधर भेज दो, माइनस x1 बराबर भी x2 है, तो ऐसे अलग अलग वैल्यूज हमें मिल रही है। मैनी वन, मैनी लोग एक वन से कनेक्टेड है। खैर आगे आते हैं, तो अब हम क्या चेक करते हैं, ऑन टू इंटू। तो ऑन टू का नाम लिख लेता हूँ मैं। ऑन टू इंटू कैसे चेक करते हैं, यहाँ पे प्रॉपर तरीका लगाना पड़ेगा। ऑन टू इंटू का टारगेट तो यही है, रेंज इक्वल टू कोडोमेन। अच्छा कोडोमेन कहाँ से मिलेगी, यहाँ से, ये है कोडोमेन, तो कोडोमेन तो क्या है आर। रेंज हमें सोल्व करना पड़ेगा, रेंज मतलब क्या, आउटपुट। इसके अंदर आप पूरा मुझे लगता है रेंज समझ भी जाओ कि रेंज क्या होता है। तो <clears throat> range मतलब आउटपुट, आउट मतलब एफ ऑफ एक्स पे कमेंट करना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अपना एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स है एक्स स्क्वायर, लेकिन इसके बारे में तो हमें आइडिया नहीं कि एफ ऑफ एक्स का आंसर कहाँ से कहाँ तक जाएगा। लेकिन देखो ये जो एक्स है ना, एक्स है डोमेन में बिलोंग कर रहा है, डोमेन क्या है आर, एक्स है इनपुट, इनपुट आती है यहाँ से, तो एक्स बिलोंग्स टू क्या है आर। तो अब हमें एक्स स्क्वायर मतलब एफ ऑफ एक्स कमेंट करना, तो एक्स स्क्वायर पे कमेंट करना है, तो इसका मैं स्क्वायर कर दूंगा तो क्या मिलेगा एक्स स्क्वायर। अब देखो एक्स स्क्वायर क्या होता है, दुनिया में अगर एक्स रियल है तो एक्स स्क्वायर जो भी होगा वो हमेशा जीरो या जीरो से ज़्यादा ही तो होगा। स्क्वायर क्या करता है, नेगेटिव को पॉजिटिव बना देता है, जीरो का स्क्वायर जीरो आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर या तो पॉजिटिव होगा या जीरो के बराबर होगा, नेगेटिव तो कभी भी नहीं होगा। एक्स स्क्वायर मतलब क्या है, एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू 0, ठीक है। तो मतलब ऐसा हो गया f of x belongs to 0 या जीरो से ज़्यादा, मतलब जीरो से लेके इन्फानाइट तक। जीरो पर ऐसे मैं स्क्वायर ब्रैकेट लगाऊंगा क्योंकि इस बार इक्वल है ना, और इन्फानाइट पर तो स्मॉल ही लगाते हैं। स्क्वायर मतलब इंक्लूड कर रहे हैं, जीरो के बराबर है। स्मॉल मतलब जीरो को फिर मतलब उसको इन्फानाइट को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं हम, इन्फानाइट को वैसे भी कभी भी कोई भी इंक्लूड नहीं कर सकता। तो इस बार रेंज क्या हो गई, एफ ऑफ एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग कर रहा है, ये आउटपुट है ना, यही रेंज है अपना 0 से इन्फिनाइट, ये रेंज है। जबकि कोडोमेन क्या है, कोडोमेन हमने क्या बोला था, आर था ना, ये पूरा कोडोमेन है, तो आर, अच्छा आर का मतलब माइनस इन्फिनाइट से इन्फिनाइट तक, तो कोडोमेन तो है पूरा माइनस इन्फिनाइट से इन्फिनाइट और रेंज है 0 से इन्फिनाइट, तो ये तो अलग अलग है। यहाँ पे range is not equal to codomain, तो अगर ये बराबर होते हैं तो ऑन टू कहलाता, नहीं है तो क्या कहलाएगा, ये इन टू कहलाएगा। तो इन टू है और मैनी वन है। इस बार थर्ड पार्ट क्या है, मैनी वन इन टू। अब हम अगला पार्ट देखते हैं। देखो दोस्तों थर्ड पार्ट ये है, फोर्थ पार्ट ये है, f from natural number to natural number given by f of x equal to x cube, ऐसे है। तो देखो नेचुरल नंबर है, रियल नंबर नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वो एरो डायग्राम से इसको डील करना पड़ेगा। तो इधर मैं ये जो पहला वाला एन है डोमेन, उसके लिए एन बना लेता हूँ, 1 2 3 4 ऐसे चलेगा। और जो दूसरा वाला एन है उसको भी मैं इधर फिल कर लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर चलता रहेगा आगे से आगे। ये इधर के एलिमेंट इधर कैसे कनेक्ट होंगे, एफ के जरिए, और एफ क्या है, f of x equal to x cube है। सबसे पहले ये जो 1 है वो हम इसमें डालेंगे इनपुट के तौर पे, तो 1 का क्यूब हमें 1 आउटपुट मिल जाएगा। तो इस 1 इनपुट के करस्पॉन्डिंग 1 का क्यूब 1 ही आ जाएगा। फिर अगला 2, 2 के करस्पॉन्डिंग हमें क्या मिलेगा, एफ ऑफ 2 क्या मिलेगा, तो 2 इनपुट है, 2 का क्यूब बराबर 8, 8 क्या हो गया, आउटपुट हो गया, तो आउटपुट वाले इधर, तो 2 हो गया 8 से कनेक्ट, तो 2 8 से कनेक्ट हो गया। ऐसे 3 किससे कनेक्ट होगा, 27 से, क्योंकि 3 का क्यूब होता है ना 27, इस बार क्यूब वाला है, स्क्वायर का नहीं है, क्यूब का है। तो ये बात है, ऐसे 3 कनेक्ट हो तो जाएगा लेकिन बहुत दूर जाके होगा, ऐसे सब लोग इधर के कनेक्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहले अब 1 1 होगा या नहीं होगा, तो 1 1 हो जाएगा, क्योंकि इधर का 1 इधर के 1 से कनेक्टेड है, ठीक है। इधर के मैनी नंबर्स इधर के किसी एक नंबर से कनेक्टेड नहीं होंगे। 1 का क्यूब 1 होगा, 2 का क्यूब 8 होगा, 3 का क्यूब 27 होगा। ऐसा कोई भी नंबर नहीं मिलेगा कि इधर का किसी दो नंबर्स या तीन नंबर्स इधर के क्यूब करें उधर आंसर एक ही मिले, ऐसा कभी नहीं होता, ठीक है। तो 1 1 हो जाएगा। अब हम इसकी किस पे कमेंट करें, सर्जेक्टिविटी पर, मतलब ऑन टू इन टू क्या होगा। तो सर्जेक्टिविटी के लिए क्या होना चाहिए, range is equal to codomain होना चाहिए। कोडोमेन कहाँ से मिलेगा, देखो ये दूसरा जो सेट होता है ना वो कोडोमेन होता है एन। एन बोले तो नेचुरल नंबर 1 2 3 ये सारा का सारा, ठीक है। रेंज मतलब जो कनेक्टेड हैं वो लोग दूसरे सेट में, आउटपुट ये इधर आउटपुट, इसमें जो कनेक्टेड है वो कौन कौन है, 1 है, फिर 8 है 1, फिर अगला क्यूब 8 हो गया, फिर 3 का क्यूब 27 हो जाएगा, 4 का 4 का क्यूब 64 हो जाएगा, ऐसे मिलेंगे। तो क्या ये दोनों सेट बराबर है क्या? बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो इस बार range is not equal to codomain. वैसे भी देख सकते हो आप, देखते समझ जाओगे यार, अगर इधर के सभी एलिमेंट कनेक्टेड हो ना तो ऑन टू होता है, ठीक है। यहाँ पे 2 3 4 5 6 7 ये कनेक्टेड नहीं है तो क्या हो जाएगा, ये इन टू हो जाएगा, ठीक है। इन टू मतलब अंदर, अंदर की तरफ, मतलब सारे एलिमेंट कनेक्ट नहीं है, अंदर के कुछ एलिमेंट्स कनेक्टेड है। ऑन टू मतलब, ऑन टू का हिंदी अनुवाद क्या होता है, पर। ऑन टू मतलब क्या होता है, पर। पर मतलब ये पूरा का पूरा, जैसे ये पेन है, इस पर कवर चढ़ाना मेरे को, तो पूरे पे चढ़ाऊंगा ना मैं, तो ऑन टू मतलब पर, मतलब पूरे पर, पूरे लोग अगर कनेक्टेड हैं तो ऑन टू, अगर कुछ एक कनेक्टेड है तो इन टू। इस तरीके से भी आप समझ सकते हो, फटाफट ही आंसर बोल दोगे। अब सेकंड क्वेश्चन का लास्ट पार्ट करते हैं। देखो दोस्तों फिफ्थ पार्ट ये है, f from Z to Z given by f of x equal to x cube, ऐसा है। तो देखो z है, z मतलब इंटीजर्स, इंटीजर्स कैसे मिलते हैं, 0 1 2 3 ऐसे, और -1 -2 ऐसे, ठीक है। तो मतलब लगातार नहीं मिलते, बीच में टुकड़ों में मिलते। तो इस बार हमें एरो डायग्राम से करना पड़ेगा। तो इधर ये जेड बनाया, इधर ये दूसरा जेड बनाया हमने। अच्छा क्यूब का ना रिलेशन तो यार नंबर दूर दूर, मतलब बहुत दूर दूर मिलेंगे। यहाँ पे 0 है, फिर इधर 0 1 2 3 ऐसे मिलेंगे, -1 -2 ऐसे मिलेंगे, फिर इधर 1 2 3 4 5 ऐसे मिलके फिर नंबर बढ़ते रहेंगे, फिर इधर भी -1 -2 ऐसे नंबर मिलते रहेंगे। अभी काम की चीज़ ही हम मतलब कनेक्ट करेंगे। देखो इधर से इधर एफ के थ्रू कनेक्टेड है। एफ क्या है, f of x equal to x cube. सबसे पहले ये जो 0 है ना, 0, ये 0 उठा के डालता हूँ, तो एफ ऑफ 0 बराबर 0 का क्यूब 0 आ जाएगा। फिर 1 डाल देता हूँ तो एफ ऑफ 1 बराबर 1 का क्यूब 1 आ जाएगा। एफ ऑफ 2, 2 का क्यूब 8 आ जाएगा। एफ ऑफ 3, 3 का क्यूब 27 आ जाएगा। अब माइनस की साइड भी कुछ नंबर डाल लेते हैं, एफ ऑफ -1 बराबर -1, क्योंकि इस बार क्यूब है ना, नेगेटिव नंबर का क्यूब नेगेटिव ही आता है, स्क्वायर की तरह नहीं है कि वो पॉजिटिव बन जाए। -2 का क्यूब -8, एफ ऑफ -3 का क्यूब -27। तो 0 होगा 0 से कनेक्ट, 1 होगा 1 से कनेक्ट, 2 होगा फिर 8 से कनेक्ट, ठीक है। बीच वाले नंबर छूट गए, 2 3 4 5 6 7 ये छूट गए। फिर 3 होगा 27 से कनेक्ट, तो बीच के जो नंबर है ना 9 10 11 12 से लेके 26 तक वो छूट जाएंगे। नेगेटिव साइड में बात करें तो माइनस होगा माइनस से कनेक्ट, मतलब -1 -1 से, -2 होगा -8 से कनेक्ट होगा -2, फिर बीच वाले नंबर छूट रहे हैं, ऐसे हो रहा है। अब बताओ कि 1 1 है या मैनी 1 है, तो इस बार क्या हो जाएगा, 1 1 हो जाएगा।
जैसे ये जो 8 है, ये 8 किसका क्यूब है, किस किस का क्यूब है, ये तो एक ही नंबर का क्यूब है, तो इधर का 1 एलिमेंट और इधर का 1 एलिमेंट, तो 1 1 हो जाएगा ये। उसके बाद में किसकी बात करें, आप चाहो तो 1 1 को वैसे भी प्रूव कर सकते हो यार, एफ ऑफ x1 बराबर एफ ऑफ x2, उस तरीके से भी, ये तो आसान है तो ईजिली हो जाएगा। खैर हम वापस आते हैं, इस बार ऑन टू वगैरह होगा कि नहीं होगा, तो ऑन टू इंटू में से क्या होगा, ऑन टू नहीं होगा, क्या होगा, इंटू होगा। इस बार आप बता सकते हो डायरेक्ट कैसे, इधर के सारे एलिमेंट कनेक्टेड है क्या, नहीं है ना, तो इस पूरे जेड में से कुछ एलिमेंट कनेक्टेड है तो जेड इंटू हो जाएगा, है ना, इंटू अंदर वाले कुछ एलिमेंट कनेक्टेड है, पूरा कनेक्ट होता तो ऑन टू होता, कुछ एलिमेंट कनेक्टेड है तो इंटू हो जाएगा। और वैसे आप प्रॉपर डेफिनेशन बोलो तो ऐसे बोल देना, range is not equal to codomain. Codomain कहाँ से मिलेगा, कोडोमेन ये रहा जेड, जबकि रेंज क्या है, रेंज तो कुछ एलिमेंट्स का सेट ही है, 0 फिर -1 और ये मतलब जो क्यूब हो रहा ना -8 ऐसे मिल रहा है, 1 8 27 ऐसे नंबर हमें मिल रहे हैं। तो ऐसे सारे नहीं मिल रहे, this is not equal to Z, Z में सब आते हैं, ठीक है, मतलब -3 -4 वो सब भी आते हैं, तो ये दोनों बराबर नहीं है। तो क्या हो गया, 1 1 हो गया और साथ में इंटू हो गया। इस टाइप से करते हैं ऐसे क्वेश्चन। आप अलग अलग कर पा रहे हो क्वेश्चंस को, जेड या एन ऐसे क्वेश्चन आ रहे तो एरो डायग्राम बना लेना, अगर आर से आर ऐसे जा रहे हैं तो आप जो प्रॉपर मेथड है ना, एरो डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, प्रॉपर मेथड से कर लेना, उससे भी हो जाएगा फटाफट। अब मिलते हैं हम अगले वीडियो के अंदर। Thank you very much.